Hello friends, welcome back to my channel. मैं Dr. Anita. आज हम डिस्कस करेंगे forms of education technology. Educational technology से रिलेटेड और भी वीडियो इसी चैनल पर अपलोडेड हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनका लिंक दिया है, वहाँ से भी आप इनको देख सकते हैं। तो अब हम इसकी बात करेंगे forms of educational technology. जो educational technology है, educational technology हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की जो टेक्नोलॉजी है उनके बीच में एक इंटरेक्शन एनालिसिस की विधि है, एक तरह का इंटरेक्शन एनालिसिस है और ये एक तरह का बिहेवियर साइंस है जिसके थ्रू हम एजुकेशन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट करते हैं और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जो भी मेथड्स होते हैं उनमें मॉडिफिकेशन लाने का प्रयास करते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स के व्यवहार में परिवर्तन हो, जो हम डिज़ायरेबल चेंज चाहते हैं वो डिज़ायरेबल चेंज हो जाए। जो नॉलेज का प्रिजर्वेशन है, ट्रांसमिशन है, डेवलपमेंट है, इससे संबंधित जो Educational Technology का सब्जेक्ट मैटर है वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड है। तो जो इसकी सब्जेक्ट मैटर मतलब विषय वस्तु की प्रकृति, विषय वस्तु की प्रकृति के अनुसार Educational Technology के जो टाइप्स हैं या फॉर्म्स हैं वो इस तरह से हैं। पहला है टीचिंग टेक्नोलॉजी, दूसरा है इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजी, तीसरा आप देख पा रहे होंगे बिहेवियर टेक्नोलॉजी और फोर्थ है इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन। तो ये क्या है, इसके सारे फॉर्म्स हैं विषय वस्तु के आधार पर। यदि आप हार्डवेयर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर लिख रहे हैं तो वो अप्रोचेस हैं Educational Technology की। तो यहाँ हम फॉर्म्स की बात कर रहे हैं कि Educational Technology कौन कौन से फॉर्म्स हैं, तो ये विषय वस्तु की प्रकृति के आधार पर चार हैं। दो नंबर में भी आपका ये क्वेश्चन आ सकता है कि विषय वस्तु की प्रकृति के आधार पर शैक्षिक तकनीक के प्रकार को बताइए, तो आपको ये चार प्रकार बताने हैं। अब देख लेते हैं कि ये प्रकार हैं क्या। पहला है हमारा टीचिंग टेक्नोलॉजी। ये अकॉर्डिंग टू कुलश्रेष्ठ है, उन्होंने क्या कहा है, teaching technology is systematic knowledge. जो टीचिंग टेक्नोलॉजी है वो बिल्कुल सिस्टमेटिक नॉलेज है। Law, principle and recent development of technology to the process of teaching with a view to improve the effectiveness of teaching and training. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टीचिंग टेक्नोलॉजी, टीचिंग और टेक्नोलॉजी ये दो शब्दों से मिलकर बना है, टीचिंग प्लस टेक्नोलॉजी। टीचिंग का मतलब है टीच करना, एजुकेशन देना या किसी को पढ़ाना, ट्रेनिंग देना। और तकनीकी क्या है कि जो हमारा दैनिक जीवन में जो भी हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं उन प्रॉब्लम्स के लिए हम जो टेक्निक्स का यूज़ करते हैं, यानी कि दैनिक जीवन में वैज्ञानिक आविष्कारों का प्रयोग, वो हमारी टेक्नोलॉजी है। तो यहाँ पर जो टीचिंग टेक्नोलॉजी है इसमें टीचर अपने अपने कंटेंट को ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का यूज़ करता है, इसीलिए इसको टीचिंग टेक्नोलॉजी कहा गया है। जो टीचिंग टेक्नोलॉजी है, ये टीचिंग क्या है, एक आर्ट है, और टीचिंग में क्या करते हैं हम सभी वैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग करते हैं जिससे कि हमारा जो कंटेंट है वो अधिक इजी हो, क्लैरि क्लैरिटी हो उसमें, और बिल्कुल प्रैक्टिकल हो, और ये इसको वस्तुनिष्ठ भी बनाती है। तो जो आपका ये है टीचिंग टेक्नोलॉजी है, इसमें कंटेंट और कम्युनिकेशन दो जो हमारे एस्पेक्ट्स हैं ये लिए जाते हैं, कंटेंट और क्लास क्लास कम्युनिकेशन, ये दोनों फैक्टर्स इसमें शामिल होते हैं। इस तरह से जो टीचिंग टेक्नोलॉजी के अंदर अनुदेशन यानी कि इंस्ट्रक्शन और व्यवहार दोनों तकनीकें आती हैं, लेकिन ये ध्यान रखना है कि अनुदेशन तकनीकी के मुख्य पक्ष पर अभिक्रमित अनुदेशन शामिल होता है, न कि व्यवहारिक तकनीकी के कुछ पक्ष पर। तो जैसे शिक्षण के सिद्धांत हैं, व्यवहार का सिद्धांत है, इस तरह से क्या है कि जो हमारे हम अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए जिन जिन भी टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर रहे हैं, तो वो इसका मतलब हम अपने टीचिंग में टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर मतलब कोई कंटेंट को हम कैसे पढ़ाएं ये हमें मनोविज्ञान सिखाता है, क्या पढ़ाएं ये समाजशास्त्र सिखाता है, और क्यों पढ़ाया जाना चाहिए ये फिलॉसफी सिखाती है। परंतु प्रभावशाली यानी कि इफ़ेक्टिव कैसे किया जाए ये हमें पता चलता है टीचिंग टेक्नोलॉजी के थ्रू, कि हम अपने कंटेंट को कैसे इफ़ेक्टिव, कैसे इंटरेस्टिंग, कैसे इजी बना सकते हैं जिससे बच्चों को इजीली समझ में आ पाए। तो हम कैसे पढ़ा, कैसे समझ, कैसे करा पाएंगे अपना हमारा कंटेंट कैसे इफेक्टिव बना पाएंगे, जब हम उसे उसमें कुछ ऑडियो विजुअल एड्स यूज़ करेंगे, जब हम उसमें कोई टीचिंग टेक्निक्स लगाएंगे, कोई स्ट्रेटजी लगाएंगे। अब हम देखते हैं कि इसकी अजम्पशन क्या है, ये क्या कहता है, इसकी मान्यताएं क्या हैं, इसकी धारणाएं क्या हैं। तो इसकी आधारभूत जो मान्यताएं हैं वो इस तरह से हैं। Teaching is a student centre process. जैसे कि जो टीचिंग है हमारा वो हमारा क्या है, स्टूडेंट सेंटर प्रोसेस है। जो बाल केंद्रित शिक्षा है दी जाती है, बच्चों के अकॉर्डिंग शिक्षा दी जाती है। दूसरा है creative teachers can be produce by teaching, और टीचिंग के द्वारा ही सृजनात्मक शिक्षकों का विकास या किया जाता है। टीचिंग उसी के दौरान उनको ट्रेनिंग दी जाती है, ट्रेनिंग में उनको बहुत सी चीज़ें सिखाई जाती हैं, और ये भी कहा जाता है कि टीचर्स जो है वो जन्मजात ही नहीं होते हैं, उन्हें प्रोड्यूस भी किया जाता है, उन्हें बनाया भी जाता है।
There is a close relationship between teaching and learning. Teaching और लर्निंग में बहुत क्लोज रिलेशनशिप होता है, जो कैसे होता है कि जो भी, क्योंकि ये एक क्या है, साइंटिफिक प्रोसेस है, इसमें कंटेंट और क्लास कम्युनिकेशन दोनों ही शामिल हैं और क्लास कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बनाने के लिए ऐसी अप्रोप्रिएट टीचिंग एनवायरनमेंट डेवलप किया जाता है जिससे कि जो हमारी सीखने की क्रिया है उसमें वांछित अनुभव दिए जा सकें और जो हमारी सीखने और सिखाने की विधियां हैं उसमें क्लास एसोसिएशन बहुत ज़्यादा स्थापित किया जाता है। क्लास एसोसिएशन स्थापित किया जाता है क्योंकि क्यों किया जाता है, जिससे कि टीचर और स्टूडेंट दोनों ही एक्टिव रहें और एक्टिव ही रहेंगे तभी जो हमारा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो इफेक्टिव होगा। Teaching activities can be modify and improve. जो हमारी टीचिंग एक्टिविटीज़ हैं यानी कि शिक्षण की जो प्रक्रियाएं हैं उसमें हम चेंज भी ला सकते हैं, उसमें सुधार भी कर सकते हैं। ये नहीं है कि हमें हर कंटेंट एक तरह से ही पढ़ाते रहेंगे, हमें कंटेंट के अकॉर्डिंग ही अपनी टीचिंग टेक्निक्स में चेंज लेके आना है, चेंज करना है जिससे हमारी टीचिंग इफेक्टिव हो। Teaching skills can be develop by different approach in teaching. और टीचिंग में हम बहुत सी अप्रोच यूज़ करते हैं, कभी हम हार्डवेयर अप्रोच यूज़ करते हैं, कभी सॉफ्टवेयर अप्रोच यूज़ करते हैं और उसके अंतर्गत भी हम कौन सी अप्रोच यूज़ कर रहे हैं ये भी देखते हैं, क्योंकि हमारी जो एनवायरनमेंट है वो स्टूडेंट सेंटर एनवायरनमेंट है और शिक्षण के जो हमारे अप्रोचेज हैं उसके थ्रू हम अपनी स्किल्स को भी डेवलप करते हैं। Desire experience are provided in learning process by creating appropriate teaching. जैसे यही बताया कि हमें यदि हम बच्चे में वांछित व्यवहार में परिवर्तन लाना चाहते हैं, जो हम परिवर्तन चाह रहे हैं वही परिवर्तन उसमें दिखे, तो हम कैसे कर सकते हैं, बाय क्रिएटिंग अप्रोप्रिएट टीचिंग। उसके बाद है आपका learning objective can be achieved by providing learning experience. तो जब हम कोई कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं उस कंटेंट को डिलीवर करने का हमारा एक ऑब्जेक्टिव होता है, तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव कैसे अचीव होगा ये भी हमें Educational Technology सिखाती है। हमारे लर्निंग ऑब्जेक्टिव कैसे अचीव हो पाएंगे जब हम उनको लर्निंग एक्सपीरियंस बच्चों को प्रोवाइड कराएंगे। तो ये हमारे हो गई अजम्पशन। इसके बाद इसी के आधार पर ही आपकी इसकी टीचिंग टेक्नोलॉजी कैरेक्टरिस्टिक्स भी इसी तरह से ही होंगी। Cognitive, affective and psychomotor aspect can be study through teaching technology. अब टीचिंग टेक्नोलॉजी के थ्रू हम ज्ञानात्मक पक्ष का विकास करते हैं, भावात्मक का और साइकोमोटर तीनों पक्षों का विकास हम इसके थ्रू करते हैं, क्योंकि जो हमारी टीचिंग टेक्नोलॉजी है ये शिक्षण की प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाती है और इसमें जो है पीपल टीचर जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठाते हैं, क्योंकि इसमें क्या करते हैं हम आपकी तीनों पक्षों का विकास होता है, जैसे अभी बताया मैंने, कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी होता है, अफेक्टिव भी होता है, साइकोमोटर डेवलपमेंट भी होता है। तो इसमें हम फिलॉसफी, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, इन सब की सहायता ली जाती है। The relationship between two components teaching content and class communication is established through teaching technology. जैसे अभी इससे पहले हमने जो assumption बताई है उसमें भी बताया गया है ये कि क्लासरूम कम्युनिकेशन और कंटेंट ये इन दोनों में ही एक क्लोज रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करती है। Teaching technology establish coordination between planning, organisation, leading and controlling. तो ये क्या है, तीनों इन सभी में प्लानिंग में क्या हमें क्या कंटेंट पढ़ाना है इसकी प्लानिंग होती है, उसको कैसे और पढ़ा प्लानिंग के समय हम ये भी डिसाइड कर लेते हैं कि हमें कौन सी टीचिंग एड यूज़ करनी है, फिर उसके बाद उसका ऑर्गेनाइजेशन, लीडिंग, कंट्रोलिंग कैसे होगी, तो सारे इसमें आस्पेक्ट ये शामिल हैं। Teaching technology motivate to teachers adopt teaching method, tactics and strategy. जो टीचिंग टेक्नोलॉजी है वो टीचर्स को टीचिंग टैक्टिक्स, टीचिंग स्ट्रेटजीज ये सब अडॉप्ट करने के लिए मोटिवेट करती है, जिससे कि उसकी टीचिंग इफ़ेक्टिव हो और बच्चे को दिया गया जो नॉलेज होगी वो इस्टेब्लिश नॉलेज हो। Teaching technology learns teacher to control the behaviour of the students. यदि हम इफेक्टिवली पढ़ाएंगे तभी हम बच्चों के बिहेवियर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो जब हम पढ़ाते समय teaching tactics, teaching strategy, teaching method इन सबको ध्यान में रखकर पढ़ाएंगे कि हमें कौन से कंटेंट के साथ कौन से टीचिंग मेथड को अप्लाई करना है, कौन सी स्ट्रेटजी लगाना है, तो जरूर अवश्य ही बच्चे के व्यवहार में परिवर्तन होगा। अभी हम यहाँ देख लेते हैं कि टीचिंग टेक्नोलॉजी का कंटेंट क्या है, इसकी विषय वस्तु क्या है। पहला है आपका प्लानिंग। प्लानिंग में क्या है कि जब हमें कुछ कंटेंट डिलीवर करना है, सबसे पहला स्टेप हमारा प्लानिंग का होता है। तो टीचर जो है पहले जो कंटेंट है उस कंटेंट का एनालिसिस करता है, कंटेंट को डिवाइड करता है कि मुझे, और उसके बाद उस सीखने के जो उसके उद्देश्य होते हैं उनको डिफाइन करता है, उनको बिहेवियर टर्म में लिखता है और इस तरह से उसकी तीनों क्रियाएं करता है, यानी कि आपका कार्य विश्लेषण, कंटेंट एनालिसिस होगा, उसके आइडेंटिफिकेशन और ऑब्जेक्टिव, उद्देश्यों की पहचान होगी और उद्देश्यों को लिखना और उन उद्देश्यों को लिखना, बिहेवियर टर्म में लिखना, ये होगा। तो यहाँ पर क्या उसने प्लानिंग कर दी अपने कंटेंट की कि उसे कौन से बिंदु को पढ़ाना है, क्या उसके उद्देश्य हैं, उन उद्देश्यों को उसने लिख लिया। इसके बाद आपका आ गया ऑर्गेनाइजेशन। अब यहाँ पर उसने कंटेंट एनालिसिस किया, ये डिसाइड किया कि उसे क्या पढ़ाना है, उसके पढ़ाने के क्या उद्देश्य होंगे, और यहाँ पर वो डिसाइड करेगा कि उसे पढ़ाते पढ़ाने के लिए कौन कौन सी टीचिंग स्ट्रेटजी को अप्लाई करना है। अब उसे जो उसका कंटेंट एनालिसिस किया, उस कंटेंट एनालिसिस में उसने देखा कि उसने पढ़ाते समय कब ब्लैक बोर्ड यूज़ करेगा, कब वो चार्ट दिखाएगा, कब उसका टीचिंग एड दिखानी, इस सब का ऑर्गेनाइजेशन वो दूसरे स्टेप में करता है। थर्ड है उसका लीडिंग।
अब लीडिंग में क्या करना है, क्या इस थर्ड स्टेप है ये, इसमें टीचर अपनी क्लास के अकॉर्डिंग सभी स्टूडेंट्स को इतना मोटिवेट करता है कि वो जो उसका जो टीचिंग है वो टीचिंग इंटरेस्टिंग लगने लगे बच्चों को, और जो उसने ऑब्जेक्टिव फर्स्ट स्टेप में डिसाइड किया था उस ऑब्जेक्टिव को आसानी से प्राप्त कर ले। इसके बाद है आपका कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग में क्या करता है कि यहाँ पर ये अब उसने कंटेंट डिलीवर कर दिया, अब यहाँ पर उसे चेक करना है कि जो मैंने सिखाया वो बच्चों ने कहाँ तक सीखा, जो मेरा उद्देश्य मैं डिसाइड किया था क्या मुझे वो उद्देश्य प्राप्त हुआ या मुझे अभी और सुधार करने की आवश्यकता है। तो यहाँ पर आपका ये हो गया टीचिंग टेक्नोलॉजी। इसके बाद आते हैं हम इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजी, अनुदेशन तकनीकी जिसे कहते हैं। अनुदेशन जैसे कि आप नाम से ही सुन रहे हो, समझ आ रहा होगा, अनुदेशन देना, सूचना देना, कुछ बच्चों को बताना। तो यहाँ पर इसका मतलब, अनुदेशन का मतलब है सूचनाएं प्रदान करना। अनुदेशन तकनीकी एक ऐसा विषय है जो हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनके रेफरेंस में जो हमारी नीड्स हैं उन नीड्स को पूरा करता है और स्टूडेंट्स के बिहेवियर में चेंज लाता है। यहाँ पर स्टूडेंट्स के बिहेवियर में भी चेंज होगा और टीचर के बिहेवियर में भी चेंज होगा। Instructional technology professional seeks to understand the way people learn in order to design tools, instructional system tailored to specific learning style so that teachers can improve how efficiently they instruct their student, कि वो अपने स्टूडेंट्स को किस तरह से प्रॉपरली इंस्ट्रक्शन दें, using technology to develop teaching method, और वो किस तरह कौन-कौन से वो मेथड होंगे, किस तरह से उनको सूचनाएं देनी है। यहाँ पर क्या है, इसमें इस, इस तरह के जो हमारी इंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर अनुदेशन और शिक्षण दोनों में विद्यार्थियों को सीखने की प्रेरणा दी जाती है, परंतु दोनों में डिफरेंस है। अनुदेशन का मतलब है कम्युनिकेशन ऑफ इंफॉर्मेशन, सूचनाएं देना, और यहाँ पर ये काम टीचर के अलावा अन्य व्यक्तियों या युक्तियों द्वारा भी पूरा किया जा सकता है। उदाहरण के लिए अब जैसे आपकी, आप ये वीडियो सुन रहे हैं तो यहाँ पर केवल ये जो आप ऑडियो चलाएंगे यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन मिलेंगी, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, लेकिन आपके सामने टीचर अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर किसी भी ऑडियो विजुअल एड्स के थ्रू, जैसे कि हम देखते हैं कोरस्पॉन्डेंस के जो कोर्स होते हैं या ओपन यूनिवर्सिटी जो कोर्स कराती है, उसमें इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। इंस्ट्रक्शनल टेक्नोलॉजी मतलब जो कि हार्डवेयर सॉफ्ट हार्डवेयर अप्रोच पर बेस्ड है। इसमें tape recorder, record player, television, projector, यानी कि जो मशीनों के थ्रू शिक्षण दिया जाता है, मशीनों पर आधारित शिक्षण आता है, तो जिसकी सहायता से स्टूडेंट्स बड़े स्टूडेंट्स के बड़े से बड़े समूह को हम कम, कम खर्च में ज्ञान प्रदान कर सकते हैं। तो जो अनुदेशन तकनीकी है, या यहाँ पर स्टूडेंट टीचर नहीं है, स्टूडेंट सुन रहे हैं उसको, लेकिन वो टीचर का प्लेस कभी भी नहीं ले सकती। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि अनुदेशन जो है वो विशेषता है प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन द्वारा विद्यार्थियों को स्वयं सीख सकता है। मतलब प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन आपके पास एक प्रोग्राम बना के भेज दिया गया, उसमें आपके पहले आपको एक्सप्लेनेशन दे दी गई, उसके बाद क्वेश्चंस पूछे गए, उस क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कि वो आपको फीडबैक साथ साथ मिल रहा है, सही जा रहे हैं तो आप आगे चले जाएंगे, यदि आपको आंसर सही नहीं आ रहा तो आप वापस उस पेज पर जाएंगे। ये आप प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन यदि आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि ये किस तरह की बात की जा रही है। तो यहाँ पर शिक्षण में भी अनुदेशन का प्रयोग किया जाता है, इसलिए शिक्षण को तो अनुदेशन कह सकते हैं। आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि हम टीचिंग में इंस्ट्रक्शन का यूज़ करते हैं, इसलिए टीचिंग को इंस्ट्रक्शन क्या कहा जा सकता है, लेकिन इंस्ट्रक्शन को टीचिंग नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अनुदेशन में शिक्षण और विद्यार्थी के बीच इंटरेक्शन होना आवश्यक नहीं होता। अब यहाँ पर आपके और मेरे, आप मेरी बात सुन पा रहे हैं, लेकिन आपके और यदि अभी इस समय आपके मन में कोई क्वेरी है तो आप तुरंत उसको नहीं पूछ सकते, आप एक मैसेज केवल डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आपके और मेरे बीच में प्रॉपर इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा है, इसलिए ये अनुदेशन कहा जाएगा। अनुदेशन द्वारा स्टूडेंट्स के कॉग्निटिव एस्पेक्ट्स को ही हम डेवलप कर रहे हैं, उसके जो भावात्मक है और क्रियात्मक पक्षों का विकास तभी किया जाएगा जबकि जो शिक्षण होगा वो टीचर के आ, मतलब आप आमने सामने होगा। तो अनुदेशन तकनीकी का आधार मशीन प्रणाली है, आपको ये ध्यान रखना है। इसके बाद हम देखते हैं अजम्पशन क्या है। जैसे कि अभी बताया कि इसमें इंफॉर्मेशन दी जाती है, अजम्पशन अब इसकी ये है कि इंफॉर्मेशन दी जाती है, किसी भी कंटेंट को छोटे छोटे एलिमेंट्स में डिवाइड कर लेते हैं और उनको इंडिपेंडेंटली पढ़ाया जाता है। External condition of learning can be created by arranging section of logical sequence, और जो भी हम कंटेंट को डिवाइड करते हैं वो कंटेंट लॉजिकल सीक्वेंस में होता है। जैसे आपको आपका टॉपिक है Concept of Educational Technology, इसको डिवाइड करना है, पहले आप educational technology बताएंगे दोनों का क्या है, एजुकेशन का मीनिंग बताएंगे, फिर टेक्नोलॉजी का मीनिंग बताएंगे, फिर उसके बाद टीचिंग टेक्नोलॉजी बताएंगे, बिहेवियर बताएंगे। इस तरह सिस्टमेटिक होगा, अनसिस्टमेटिक नहीं हो सकता। प्रिंसिपल ऑफ रीइंफोर्समेंट, जैसे ही बताया मैंने कि पुनर्बलन दिया जाता है, पुनर्बलन के आधार पर ही बच्चा आगे बढ़ता है। Students can learn according to their need and speed. यहाँ पर बच्चा अपनी नीड के अकॉर्डिंग और अपनी स्पीड के अकॉर्डिंग पढ़ता है, उसे कोई ये कंपल्शन नहीं है कि वो आठ घंटे या सात घंटे उसे स्कूल में बैठना है, वहीं बैठकर पढ़ना है। यहाँ वो अपनी नीड और स्पीड के अकॉर्डिंग इंस्ट्रक्शन के थ्रू पढ़ेगा, क्योंकि उसके पास ऑडियो विजुअल एड्स है, उसके अकॉर्डिंग पढ़ेगा। Teaching process can be performed without a teacher. ये क्या है, यहाँ पर टीचर की कमी भी पूरी हो रही है, यहाँ पर बिना टीचर्स के पढ़ा पढ़ा जाता है। जैसे कि आप यदि किसी जो ओपन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो वहाँ पर आपके पास घर पर ही मटेरियल आता है, या आपको वेबिनार के थ्रू पढ़ाते हैं, या आपके पास कोई ऑडियो या वीडियो भेज दी जाती है, तो वहाँ पर टीचर की आवश्यकता नहीं होती है।
In the process of teaching learning behaviour can be control and define. उसके बाद आपका यहाँ पर है करेक्टरिस्टिक। करेक्टरिस्टिक इसी के बेस पर ही है कि वही सेम करेक्टरिस्टिक्स होंगी कि ऑर्गेनाइजेशन होता है, motivation, motivate teaching learning process, helpful achieving cognitive object, it can control individual difference, कि बच्चा अपनी स्पीड के अकॉर्डिंग सीखता है, अपनी गति के अकॉर्डिंग सीखता है, ज्ञानात्मक पक्ष का विकास होता है, यहाँ मोटिवेशन मिलता है। इसके बाद है आपका कंटेंट क्या है इसका, टीचिंग, इसका कंटेंट है origin and development of program instruction, meaning and structure of instruction technology. पहला है आपका अनुदेशन तकनीक का अर्थ और स्वरूप क्या है, उसके बाद प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन की उत्पत्ति और विकास, फिर इसके प्रकार, assumption, principle, program instruction, steps of construction of program instruction, कि प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन को बनाने के स्टेप क्या होंगे और क्या क्या मटेरियल यूज होगा, सामग्री का निर्माण कैसे करेंगे उसके स्टेप्स होंगे। अभिक्रमित अन्वेषण के क्षेत्र में शोध, प्रयोग एवं नवीन विचारधाराएं, ये इसका हो गया कंटेंट। ये कंटेंट इसके थ्रू, ये कंटेंट है, इसके थ्रू बच्चे पढ़ते हैं। यदि आप किसी डिस्टेंस लर्निंग से एजुकेशन ले रहे हैं तो प्रोग्राम आपके पास बनाकर भेज दिए जाते हैं। उन प्रोग्राम के अकॉर्डिंग आप अपने स्तर के अकॉर्डिंग सीखते हैं, अपनी आवश्यकता के अकॉर्डिंग, अपने समय के अकॉर्डिंग, जब आपको समय होता है उस पर तब आप अपने उस प्रोग्राम को खोलते हैं और देखते हैं, उस पर जाते हैं, उसको पढ़ते हैं और वहीं से आपको रीइंफोर्समेंट मिलता है। यदि आपका आंसर सही है तो आप आगे बढ़ जाते हैं, आपका आंसर नहीं सही नहीं है तो आप, आप वापस फिर पहले पेज पर आते हैं, फिर से उस प्रोग्रामिंग को पढ़ते हैं। इसके बाद है बिहेवियर टेक्नोलॉजी, व्यवहार तकनीकी। यहाँ पर आपको समझ आ रहा होगा व्यवहार, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि व्यवहार में परिवर्तन लाना, व्यवहार, यहाँ पर स्टूडेंट और टीचर्स दोनों के व्यवहार की बात की जाती है। जो ये व्यवहारिक तकनीकी है ये भी शैक्षिक तकनीकी का अंग है। ये इस बात पर बल देती है कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में साइकोलॉजिकल जो प्रिंसिपल हैं उनका प्रयोग किया जाए और शिक्षण के उद्देश्यों के संदर्भ में स्टूडेंट और टीचर दोनों के व्यवहार में डिजायरेबल चेंजेस हों। क्योंकि आज की जो हमारी एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर एजुकेशन है, तो प्रत्येक टीचर को चाइल्ड साइकोलॉजी, उनके जो है mental level, the teacher and pupils may be modified in accordance with teaching objective as the present education child center education. जो हमारी प्रेजेंट एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर एजुकेशन है। सभी टीचर को इस जो आपका चाइल्ड साइकोलॉजी है, बाल मनोविज्ञान है, इसकी नॉलेज होनी चाहिए। उन्हें पता होना चाहिए कि स्टूडेंट्स के जो एज लेवल है, उनका मेंटल लेवल है, उनकी एफिशिएंसी क्या है, तो इंडिविजुअल डिफरेंस क्या है, ये सब क्लियरली पता होना चाहिए, तभी वो टीचिंग के ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाएंगे और स्टूडेंट के जो लर्निंग एक्सपीरियंस हैं उनको डेवलप करते हुए उनके डिजायरेबल बिहेवियर में वो चेंज कर पाएगा। अब देखते हैं इसकी अजम्पशन क्या है।
बिहेवियर टेक्नोलॉजी की। फर्स्ट है behaviour is observable and measurable. व्यवहार का जो है वो मापन भी किया जा सकता है और निरीक्षण भी किया जा सकता है। उसके बाद है आपका कि बिहेवियर is modify, इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, इसको मापन कर सकते हैं। गुणात्मक व्यवहार परिणात्मक व्यवहार है, व्यवहार का सामाजिक, मनोवैज्ञानिक और दार्शनिक आधार भी होता है और व्यवहार में परिमार्जन भी कर सकते हैं और व्यवहार सुधार के लिए पनिशमेंट और रिवार्ड दोनों दिए जाते हैं जिससे कि बच्चे के व्यवहार में चेंज आ सके। अब बच्चे के व्यवहार में चेंज लाने के लिए क्या करना है, जो हमारा कंटेंट है उस कंटेंट के जो लेवल हैं, मेमोरी लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल। तो टीचर को चाहिए स्टूडेंट के सामने जब वो कंटेंट को डेवलप करे तो वो एक ओर तो खुद एक्टिव रहे और दूसरी ओर बच्चों के व्यवहार में चेंज लाने के लिए, डिज़ायरेबल चेंज लाने के लिए उनके जो आइडियाज़ हैं उन्हें व्यक्त करने की उन्हें पूरी पूरी फ्रीडम दी जानी चाहिए। मतलब कहने का ये है कि जो हमारी टीचिंग है तभी सक्सेस होगी जब स्टूडेंट और टीचर दोनों के बीच में प्रॉपर इंटरेक्शन होगा। ये इंटरेक्शन शाब्दिक, अशाब्दिक, वर्बल, नॉन वर्बल दोनों तरह का होता है। शाब्दिक में जो टीचर है वो बच्चों से प्रश्न पूछकर उनका उत्तर प्राप्त करता है। दूसरा अशाब्दिक जो नॉन वर्बल है उसमें जो टीचर और स्टूडेंट अपने चेहरे के हाव भाव द्वारा, अपने मुद्रा प्रदर्शन के द्वारा, संकेत के द्वारा पाठ के विकास में सहयोग प्रदान करते हैं। तो इस तरह से जो व्यवहार तकनीकी है एक और ये बताती है कि टीचर के व्यवहार में अपेक्षित परिवर्तन कैसे किया जाता है। दूसरी ओर इसके अंतर्गत जो टीचर्स, टीचर्स के टीचर जो क्लास के रिलेटेड जो भी व्यवहार होता है उसका ऑब्जर्वेशन करता है, विश्लेषण करता है, व्याख्या करता है, विकास करता है, इन सब का उल्लेख भी सीखता है। इसलिए कहा जाता है कि प्रत्येक व्यक्ति जन्मजात शिक्षक नहीं होता, कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं, सॉरी, प्रत्येक व्यक्ति जन्मजात शिक्षक नहीं होता, शिक्षकों को प्रशिक्षण के द्वारा भी प्रोड्यूस किया जाता है। तो ये हो गई इसकी assumptions। इसके बाद है आपका कैरेक्टरिस्टिक्स। कैरेक्टरिस्टिक्स जो है अजम्पशन पर ही बेस्ड हैं। It is psychological centre, ideological. ये जो है आपकी जो विशेषताएं हैं ये मनोवैज्ञानिक केंद्रित विचारधारा है, शिक्षण के सिद्धांतों के विकास में सहायक हैं, वैज्ञानिक ढंग से ये मूल्यांकन करती हैं, फीडबैक दिया जाता है और इंडिविजुअल डिफरेंस पर फोकस होता है। इसके बाद है आप कंटेंट, इसका कंटेंट क्या है, इस कंटेंट में, इससे कंटेंट में है शिक्षण और शिक्षक व्यवहार का अर्थ और स्वरूप, meaning and structure of teaching and teachers behaviour. उसके बाद है principle and assumption of teacher behaviour, observation method कि क्या क्या ऑब्जर्वेशन मेथड क्या होंगे, विभिन्न कक्षागत व्यवहारों का अध्ययन, व्याख्या, मूल्यांकन, मेथड ऑफ क्लासरूम इंटरेक्शन कि क्लासरूम इंटरेक्शन में कौन कौन से मेथड्स होंगे। उसके बाद various techniques of developing teacher behaviour such as, यहाँ पर कक्षागत व्यवहारों का जो मूल्यांकन होता है ये इसमें क्या क्या यूज़ करते हैं हम, program instruction, T group training, micro teaching, बच्चों के जो टीचिंग ट्रेनीज होते हैं उनके व्यवहार में सुधार के लिए माइक्रो टीचिंग की जाती है, फिर सिमुलेशन टीचिंग की जाती है, टीम टीचिंग होती है, मॉडल टीचिंग होती है। इस तरह से इसका कंटेंट है। उसके बाद हम आते हैं इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन पर। इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन की बात कर रहे हैं तो इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन जो है अनुदेशन और प्रारूप दोनों से मिलकर बन गया। ये अनुदेशन सूचना देना और जो हमारा डिज़ाइन है वो क्या है, वैज्ञानिक विधियों से जांच के लिए किए गए सिद्धांतों से है। मतलब कहने का ये है कि शिक्षण के क्षेत्र में जिन प्रारूपों पर कार्य किया जाता है उन्हें अनुदेशन प्रारूप कहते हैं। जब स्टूडेंट्स के व्यवहार में चेंज लाने के लिए सीखने के जो हमारे प्रिंसिपल हैं उसके साथ साथ हम टीच अपने टीचिंग लर्निंग का जो हमारा एनवायरनमेंट है, सिचुएशन है और हमारे जो फंक्शंस हैं, मेथड्स हैं, उनका जो पूरा और जो अप्रोचेज हैं उनके सम्मिलित रूप को हम कहते हैं अनुदेशन प्रारूप कहा जाता है। अब अजम्पशन क्या है इसकी? इसकी अजम्पशन है instructional design is based on teaching principle. जो अनुदेशन प्रारूप है वो शिक्षण के सिद्धांतों पर बेस्ड होता है। Instructional design take help from calculator mathematics model. अनुदेशन प्रारूप में जो गणितीय प्रारूप हैं उनकी सहायता ली जाती है। Teaching can be make effective by training. Training के द्वारा हम अपनी टीचिंग को इफेक्टिव बना सकते हैं। जो ट्रेन टीचर हैं और अनट्रेन टीचर हैं उन दोनों में जो डिफरेंस होता है वो अपने आप ही देखने में मिल जाता है। इसके बाद ये टाइप्स हैं और टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन। पहला इसका टाइप है आपका ट्रेनिंग साइकोलॉजिकल डिज़ाइन यानी कि मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण। दूसरा है साइबरनेटिक डिज़ाइन, पृष्ठ पोषण, और तीसरा है सिस्टम अप्रोच। सिस्टम अप्रोच आप लास्ट टू लास्ट वीडियो में भी पढ़ चुके हैं। जो प्रशिक्षण मनोविज्ञान है, ये प्रशिक्षण मनोविज्ञान में जो है जो भी ट्रेनिंग की जटिल समस्याएं हैं उन समस्याओं और एनवायरनमेंट पर किए गए शोध के परिणाम स्वरूप हुआ है। इसके जो तीन भागों में विभाजित किया गया है, पहला है क्रिया की रूपरेखा तैयार करना, कार्य विश्लेषण करना और फिर उसको सीक्वेंस वे में लगाना जिससे कि उद्देश्य की प्राप्ति हो जाए। यहाँ कहने का मतलब यह है कि जो प्रशिक्षण मनोविज्ञान है शिक्षण और सीखने की विधि का एक अंग है। दूसरा है आपका साइबरनेटिक पृष्ठपोषण मनोविज्ञान। इससे प्रत्येक व्यक्ति अपने व्यवहार को नियंत्रित और परिवर्तित करने के लिए उसको पृष्ठपोषण की प्रक्रिया का उसके लिए प्रयोग किया जाता है, जिससे जो फीडबैक यदि हमें मिल जाता है, जैसे बच्चा होमवर्क करके लाता है, यदि उसको फीडबैक नहीं मिला नेक्स्ट डे वो होमवर्क करके नहीं लाएगा, तो इसलिए फीडबैक बहुत जरूरी है। सिस्टम अप्रोच, सिस्टम अप्रोच मतलब जो भी एजुकेशन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उन प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करता है और इस प्रणाली का संबंध किसी पूर्ण क्रम की ऐसी व्यवस्था से है जिसके विभिन्न अंगों का आपस में पूर्ण से अंतर संबंध बना रहता है। तो इस तरह से ये वीडियो आपका ये सेशन यहीं ख़त्म होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आती है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।